नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Buxar Khabar. 10 जनवरी का यही वह वीडियो है जब किसानों ने थर्मल पावर के मुख्य गेट को बंद कर धरना दिया और यहीं से मामले ने करवट ली, आंदोलन उग्र रूप अख्तियार करता गया। यह दृश्य हम आपको इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के दिन चौसा के प्रभावित किसान, खेतिहर मजदूर संयुक्त किसान मोर्चा के सहयोग से ट्रैक्टर रैली निकालने जा रहे हैं। हालांकि ट्रैक्टर रैली निकालने का आह्वान संयुक्त किसान मोर्चा का ही है, उसी में अब चौसा के किसान भी शामिल हो गए हैं। गणतंत्र दिवस के दिन ये लोग किला मैदान तक रैली निकालेंगे। हालांकि आज 24 जनवरी की दोपहर तक या यूं कहें शाम तक इस बात का पता नहीं था कि रैली किस रूट से निकलेगी, किधर को जाएगी, क्या होगा। लेकिन यह बात उसी दिन से जोर पकड़ने लगी थी जब किसान नेता चौधरी राकेश टिकैत बनारपुर में पीड़ित किसानों से मिलने आए थे। उन्होंने कहा था यहाँ ट्रैक्टर रैली निकलेगी, प्लांट भी बंद होगा और अगर किसानों के साथ प्रशासन चाहता है तो एक महीने का समय है, मामले को निपटा ले। उसके बाद से ही यहाँ राजनीतिक गहमागहमी कुछ दिन पहले से ही बढ़ गई थी। आज 24 जनवरी को शाहबाद के डीआईजी एनसी झा दोबारा चौसा थर्मल पावर आए, क्योंकि वहाँ निर्माण कार्य थोड़ा बहुत अभी कुछ दिन पहले शुरू हुआ है। सुरक्षा के लिए वहाँ दो कंपनी फोर्स भी तैनात कर दी गई है, जो जानकारी मिली है। मीडिया के लोगों ने ट्रैक्टर रैली और यहाँ की सुरक्षा को लेकर उनसे सवाल किए।
जो चौसा में जो प्लांट बन रहा है उसमें कुछ समय पूर्व में समस्या आई थी और तब से पूरी तरीके से ये कार्य यहाँ पे नहीं हो रहा है।
जी। जी। जी।
मतलब कुछ कार्य प्रारंभ हुआ है, लेकिन अभी भी सौ प्रतिशत कार्य सुचारू रूप से नहीं हो पा रहा है।
जी।
तो उसमें जो सुरक्षा की व्यवस्था किस प्रकार से सुदृढ़ हो, उसी के लिए मैं आया हूँ।
जी।
और यहाँ पे जो अतिरिक्त बल आएगा उसके आवासन और कहाँ पे वो रहेगा और किस प्रकार से सुरक्षा के यहाँ पे इंतजाम रहेंगे, उसी को मैं देखने के लिए आया हूँ।
सर, किसानों ट्रे, ट्रैक्टर रैली निकालने वाले हैं, इसको देखते हुए भी सर किसी प्रकार की कोई सुरक्षा सर?
देखिए, यहाँ पे अतिरिक्त बल पूर्व से है, दो कंपनी बीएसएफ यहाँ पे पहले से है और उसके अलावा 26 जनवरी को बसंत पंचमी भी है और 26 जनवरी वैसे भी हमारा राष्ट्रीय दिवस है, उस दिन सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम वैसे भी रहते हैं।
जी। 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 जी।
तो जो इसमें पुलिस अधीक्षक से हमारी बात भी हुई है और जो नियमानुसार जो शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए आवश्यक होगा वो ये करेंगे।
डीआईजी ने कहा, आवश्यक सतर्कता को देखते हुए सुरक्षा की व्यवस्था और पुलिसकर्मियों के इंतजाम के लिए हम यहाँ आए हैं।
इसी बीच देर शाम किसान मोर्चा का एक पत्रक भी सामने आया, जिसे जिलाधिकारी के नाम 24 तारीख अर्थात आज ही की तिथि में जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि किसानों का ट्रैक्टर रैला चौसा से किला मैदान तक दोपहर 12 बजे के बाद आएगा, गणतंत्र दिवस समारोह संपन्न हो जाने के उपरांत। इस पत्रक के अलावा एक तस्वीर और सामने आई, जिसमें कुछ लोग पत्रकार वार्ता करते देखे गए। यह तस्वीर पीसी की है। हालांकि हम तक यह बात उस सम, समय रहते नहीं पहुंची, अन्यथा इन लोगों ने पीसी में क्या कहा उसको हम आपको और विस्तार से बताते। लेकिन ये तस्वीर जारी कर यह संदेश दिया गया है किसानों को प्रशासन असामाजिक तत्व न कहे। लेकिन हम भी यहाँ चलते चलते कहेंगे, अब इस आंदोलन में कुछ ऐसे चेहरे भी दिख रहे हैं जो कल तक खुद को किसान बताने में भी शर्माते थे। जो भी अपडेट्स आएंगे हम आपको उससे अवगत कराएंगे। Buxar Khabar के साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।